Great morning जी, ग्रेट मॉर्निंग दोस्तों, नमस्कार। भूपेश आनंद, मैं आज आपके सामने एक बड़ा ही प्यारा सा इंपॉर्टेंट लेक्चर लेकर आया हूं दोस्तों। And we have already done 3 lectures. मैं इस समय हूं F9 financial management ACCA skill level chapter 1 the financial management function. But I am doing financial management function and I will be devoting 8-9 lectures. मैं पूरे चैप्टर का एक एक लर्निंग आउटकम आपको एक्सप्लेन करने की कोशिश करूंगा। आप फर्स्ट चैप्टर को ध्यान देते ही नहीं बेटे, आप अपने एमसीक्यूज देखिए, पास्ट ईयर पेपर्स देखिए, maximum times they have asked from chapter number 1 and for other 21 chapters because there are total 22। तो बेटे उन सब का बेस तो यही है, क्योंकि बेबी को बेस पसंद है। आप रजिस्टर ओपन करें। Great, good morning. Lecture number 4। मैंने अभी तक 3 लेक्चर्स आपको डिलीवर कर दिए हैं फर्स्ट चैप्टर के। अब ये फोर्थ लेक्चर मैं डिलीवर करने जा रहा हूं। और बेटा ये फोर्थ लेक्चर जो मैं डिलीवर कर रहा हूं कोविड सिनेरियो के बाद, रशिया वर्सेस यूक्रेन के बाद, इसकी इंपॉर्टेंस काफी सारी आ चुकी है। स्टेक होल्डर्स की बातें हम करेंगे, तो प्लीज आप सभी रजिस्टर्स ओपन करें। बेटे मैं बिल्कुल खड़ा हूं आपके सामने, टाई पहन के बिल्कुल खड़ा होके पढ़ा रहा हूं। And I am not teaching with help of PPTs और डायरेक्टली उसी स्टडी मटेरियल कैप्लॉन में मार्क करके नहीं पढ़ा रहा बेटे। आपको क्लासरूम फील आना चाहिए। आप जब तक क्लासरूम फील नहीं करेंगे कैसे मजा आएगा यार। पीपीटी से पढ़ रहे हैं, बुक ही में मार्क करा देते हैं कुछ टीचर्स, क्या यार ये कोई पढ़ाना हुआ। आइए let's start with the journey. मेरे विचार ये है कि जब आप कोई भी काम करते हैं, एक्शंस, एक्शंस जब लेते हैं, व्हेनेवर यू टेक एक्शंस, बेटे एक्शंस का अपना ही बड़ा इंपॉर्टेंट रोल है। Actions plays a very very important role. Action speaks louder than words. आप स्किल लेवल में आ गए, F9 में आ गए, बेटा बस जल्दी से स्किल लेवल कंप्लीट करो, प्रोफेशनल के 4 पेपर क्लियर करके मेंबर बन जाओ यार। पेरेंट्स कितने ईयर्स से आपकी वेट कर रहे हैं, बिग फोर वेट कर रही है, मल्टीनेशनल्स वेट कर रही है कि आप जल्दी से आओ और हमारे साथ वर्क करो। तो आइए इन्हीं अच्छी बातों के साथ, इन्हीं अच्छी बातों के साथ I am going to start with lecture number 4, ACCA skill level financial management. मैं भूपेश आनंद। आज के इस लेक्चर में बेटे 2 लर्निंग आउटकम्स मैं आपको पहले थोड़ा सा दिखा दूं। I will be discussing with these 2 learning outcomes today. LOSE, that is LOSE means learning outcome number E, chapter number 1, the financial management function में सबसे पहले आपको बताना है कि identify what are the stakeholders, who are the stakeholders, what are the different categories of stakeholders. Stakeholders होते क्या हैं? मैं शेयर होल्डर्स की बात नहीं कर रहा, एक बच्चों को नींद आ रही थी, दूसरा बच्चा लेट के पढ़ रहा था, उसको लगा शायद मैं कह रहा हूँ शेयर होल्डर्स। बेटे it is not shareholders, it is stakeholders. क्या बात करेंगे shareholder. Now, now the point is, in this learning outcome, as a finance manager, as a finance manager, you have to see that you have to identify the stakeholders. कि कौन कौन से स्टेक होल्डर्स हैं and what are their objectives, who are the different parties who are involved under the category of stakeholders and what are their objectives. ये बातों को डिस्कस करेंगे LOSE, LOSE में और उनके बीच में लड़ाई और झगड़े। बेटे हम घर में रहते हैं, है ना, हम घर में रहते हैं, जॉइंट फैमिली में रहते हैं। आप ये बताइए हमारे घर में भी तो झगड़े होते हैं, कई बार हो जाता है conflict, there can be different thought. आपकी कुछ विचार होंगे, मेरा कुछ होगा, मम्मी का अलग होगा, पापा का अलग होगा, बड़े पापा का अलग होगा, छोटी दीदी का अलग होगा। There can be so so whenever we live together it is bound that we have some conflicts. तो मैं यहाँ पर कॉन्फ्लिक्ट्स की बातें भी करूंगा। लर्निंग आउटकम एफ, बेटे क्योंकि ई और एफ ना कंबाइंड है, they are integrated, इसलिए मुझे दोनों साथ साथ ही कराने पड़ेंगे। तो LOSF में है the the what are the conflicts, how, क्या लड़ाई झगड़े के कारण हो सकते हैं, what are the reasons, you know. So discuss the possible conflict between the stakeholders' objectives. I can have a different objective, you can also have a different objective, and we can have a conflict in between that. Shareholders का कुछ और objective होता है because they are taking risk. Management, CEO, it has a different objective. बेटे directors का, non-executive directors का, they are the agents, वो principal हैं, तो they are, they are bound to be a difference of thoughts. They are bound to be a difference in the objectives. They have the long-term objectives, principal, stakeholders, shareholders, and these other parties, they, they may have a short-term objective. तो conflicts की बातें करेंगे। मैं आपके सामने तीन लेक्चर्स इन दोनों लर्निंग आउटकम्स में डिवोट करूंगा। एक तो आज का लेक्चर नंबर फोर है, है ना, ये तो इंट्रो लेक्चर है कि भाई स्टेक होल्डर हैं क्या। तो लेक्चर नंबर फोर में मैंने आपको बताया I will be doing learning outcome E and F, ठीक है जी। थोड़ा सा मैं आपको आज प्रोफेसर कैंडी की बातें बताऊंगा, थोड़ी सी दो स्कूल्स ऑफ थॉट्स की बातें बताऊंगा। लेक्चर फाइव में basically I will be telling you what is the meaning of stakeholder. बेटे ऐसी ऐसी पीपीटीज, ऐसी ऐसी बातें, ऐसे ऐसे लॉजिक्स, ऐसे ऐसे एग्जांपल्स रिलायंस केस स्टडी के बताए हैं कि आपको बड़ा अच्छा लगेगा जब आप स्टेक होल्डर्स की बातें देखेंगे। And lecture number six purely I have devoted on conflicts because it is very important for examination. F nine ACCA के लिए बड़ा इंपॉर्टेंट है कि कॉन्फ्लिक्ट्स क्या हैं। As a finance manager whenever you want to see, तो you have to सी कि भाई वो कॉन्फ्लिक्ट्स आ क्यों रहे हैं and how to manage it, and how to manage it. तो आइए जी मैं अपने जूस नोट्स की तरफ लेके चलूं अगर आपको, तो जूस नोट्स में आप just have a look on this, these these are the you know we have already covered this. So मैं थोड़ा सा रब कर दूं जिससे कि आपको आज का समझ आ जाए कि मैं आज क्या बताने वाला हूं। ठीक है जी, ये देखिए मैंने रब ही कर दिया। सर आपने रब कर दिया? हाँ, आप में से कुछ बच्चों ने इसका अभी तक हार्ड कॉपी नहीं निकलवाया हुआ, प्लीज आप इस get it hard copy also. हम तो सॉफ्ट दे रहे हैं, आप इसका हार्ड कॉपी निकलवाएं। ये देखिए जी, ये ये ई, दिस इज ई, ये वाला बेटा, ये ये देखो ना, ये जो ई है, identify stakeholders objectives and possible conflicts, और इसके बाद बी एफ है, discuss the possible conflict between stakeholder objectives. तो बेटा ये दो के दो इतने इंपॉर्टेंट हैं कि मैं आपको बता नहीं सकता। And I have prepared very beautiful flow charts, I have prepared very beautiful you know logics in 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 explaining this. तो अभी मैं जूस नोट्स में नहीं आ रहा, पहले आपको थोड़ा सा लिखेंगे फिर हम आएंगे इसमें। आप रजिस्टर ओपन कर लें जी बिल्कुल ईमानदारी से, और मेरी बात को ध्यान से सुनना स्टार्ट कर दें। आप मेरी बातों को ध्यान से सुनेंगे। मैं Bhupesh Anand, मैं Bhupesh Anand आज आपके सामने lecture number four. In the last last lecture I have told you in lecture number three कि भाई what should be the financial objective of an organization. As a finance manager, what are the different financial objectives of an organization? और हमने कंक्लूड किया था कि profit maximization can not be the financial objective of a financial management, और the, the, the growth in the EPS cannot be the financial objective in the organization. Rather, the maximization of wealth of shareholders should be the objective of an organization. और हमने लास्ट क्लास में मैंने आपको अलग अलग बातों से, अलग अलग एग्जाम्पल से इसको एक्सप्लेन करने की कोशिश की थी, ठीक है जी। लेकिन आज मैं कुछ आपको दूसरी बातें बता रहा हूं। बेटा क्या लगता है आप लाइफ में आए हो, आप इस दुनिया में आए ऊपर से नीचे। एक मूवी आई थी, एक मूवी आई थी कि जन्म से मृत्यु के बीच में क्या होगा वो आपके ऊपर है। बेटे दंगल में गाना था, मैं भी दिखाऊंगा दंगल का गाना। आपके हाथ में आना और जाना नहीं है, बट आने और जाने के बीच में आपके पास पूरा कंट्रोल है। दंगल। मैं आज आपसे ये पूछता हूं, क्या लगता है बेटे खाली हम खाने कमाने, गाड़ी खरीदने, बंगला लेने इसलिए आए हैं या कुछ और भी ऑब्जेक्टिव होना चाहिए? What should be the objective of life? क्या पर्पस है आपको क्या लगता है? मैं आपको बता दूं कि आप सबका और हम सबका एक लाइफ का पर्पस है जिस वजह से हम यहां पर आए हैं। खाली अपने लिए किया तो क्या किया यार, दूसरों के लिए, सोसाइटी के लिए, इकोनॉमी के लिए, ग्लोबल वर्ल्ड के लिए। बेटे कोविड सिनेरियो के बाद हमें समझ आ गया कि हम सब एक हैं, अफ्रीकन, अमेरिकन, रशियंस, सभी को कोविड हुआ।
इट मीन्स सोसाइटी का भी ध्यान देना है, इकोनॉमी का भी ध्यान देना है, सोशल फैक्टर्स का ध्यान देना है। तो आपको क्या लगता है अगर ऑर्गेनाइजेशन के ऑब्जेक्टिव्स की बात करें और थोड़ा सा और बड़ा सोचें बेटे, there are two schools of thought that what can be the objective. No doubt we have already concluded कि भाई this is a school of thought, this is the first objective, the sole most objective, क्या? Maximization of wealth of shareholders. लेकिन अब मैं थोड़ा सा और आगे लेके जा रहा हूं, थोड़ा सा और आगे मैं कहता हूं आप थोड़ा सा मेरे साथ आए और आप बताएं कि क्या सच में आपकी वेल्थ मैक्सिमाइजेशन ही ऑब्जेक्टिव है? नो डाउट होना चाहिए, लेकिन उसके साथ साथ आप जिस सोसाइटी में वर्क कर रहे हैं, आप जिस इकोनॉमी में वर्क कर रहे हैं, आप जिस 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 लोकेशन में वर्क कर रहे हैं बेटे, वहां की एयर, वहां का वाटर, वहां की सोसाइटी, वहां की इकोनॉमी, वहां के जीडीपी, वो सब ग्रो करेंगे आपके साथ, तो आप ही ग्रो करोगे। तो मैंने कहा there are two schools of thought. As per first school of thought which we have already discussed in the last lecture, लिखना है। एक बच्चे ने पूछा लिखना है, हाँ लिखना है, ढीले होकर मत बैठना है, कमर सीधी करके बैठना है, थप्पड़ मारूंगा खींच के, कमर सीधी। Two schools of thought. There are two schools of thought in an organization. If I want to set the objective, the first is the wealth maximization of shareholders, which is a sole most, which we have already discussed. The single objective, हमने वो ऑलरेडी डिस्कस कर लिया है, लिखना है फिर भी। लेकिन एक दूसरा चार्ल्स हैंडी, कैप्लन में और बीपीपी में इसका नाम लिखा हुआ है F9 में, तो मुझे लगा कि मैं आपको चार्ल्स हैंडी की अभी इमेज भी दिखाऊंगा, मैं अभी विकीपीडिया में लेके जाऊंगा, आपको दिखाऊंगा कि चार्ल्स हैंडी के ऊपर पूरी वेबसाइट बना दी उन्होंने। तो there are two schools of thought, दो विचारधाराएं। एक विचारधारा ये कहती है कि खाली wealth maximization of the shareholders should be the sole objective, और दूसरी विचारधारा ये कहती है जो Charles Handy, Charles Handy, Charles Handy, वो कहता है नहीं, इसके साथ साथ आपको इकोनॉमी, आपको सोशल, आपको स्पिरिचुअल, ये सारी बातों का भी ध्यान रखना है। तो आप चित्र बनाएं, चित्र रूपा, चित्र के रूप जैसी two schools of thought. First is as per first school of thought, as per first school of thought, only the maximization, wealth maximization, which is a sole most, foremost objective. But as per, as per second school of thought, दूसरी विचारधारा, दूसरी विचारधारा, as per Professor Charles Handy, there is a second approach which is named as stakeholders approach. Shareholder नहीं, stakeholder. कि भाई आपको स्टेक होल्डर अप्रोच लेके जानी चाहिए और उसमें क्या करना है, इकोनॉमिक रिस्पॉन्सिबिलिटीज का भी ध्यान रखना है, सोशल रिस्पॉन्सिबिलिटीज का ध्यान रखना है, उस इकोनॉमी का ध्यान रखना है जिस इकोनॉमी से आप अर्न कर रहे हो, क्योंकि बेटे अगर इकोनॉमी नहीं है तो आप कहां से अर्निंग कर लोगे, आप कहां से वेल्थ मैक्सिमाइजेशन कर लोगे। अब सवाल आता है कि चार्ल्स हैंडी चार्ल्स हैंडी दिखने में कैसा था? मैं बिल्कुल बताऊंगा बेटा चार्ल्स हैंडी दिखने में कैसा था। मैं आ गया जी कहां पर, विकिपीडिया में। ये देखो विकिपीडिया, विकिपीडिया ने अलग से इसकी एक अलग से साइट ही बना दी है चार्ल्स हैंडी, जो चार्ल्स हैंडी स्टेक होल्डर्स की बातें करता है, क्योंकि इसके कंसेप्ट के बाद दुनिया में हलचल मच गई। स्टेक होल्डर्स, स्टेक होल्डर्स एक नया कंसेप्ट आ गया जो आपने एफ वन में नॉलेज लेवल में पढ़ा। बेटा ये देखो चार्ल्स हैंडी इस तरह से दिख रहा है, दिखने में होगा मरमरा गया होगा, हमें क्या लेना, लेकिन चार्ल्स हैंडी ने बड़ी सारी बातें बताई। आयरिश था, उसके active years ninety five six, nineteen fifty six to present, अभी मरा नहीं है इसका मतलब, ठीक है सही, आयरलैंड से था। और उसने बताया कि लोगों को कि क्या क्या होना चाहिए। ये इस ऑर्गेनाइजेशन में काम करता था शैमरॉक में, और उसने यहां पर कंसेप्ट स्टार्ट किया स्टेक होल्डर्स का, और स्टेक होल्डर्स में उसने बताना शुरू किया कि who are the person who are the stakeholders, what is the value of happiness. मैंने लास्ट लेक्चर में बताया था आपको, एज ए ACCA आप हैप्पी रहना चाहते हैं, पैसे कमाना अलग बात है, रिकॉग्निशन तो होगी, लेकिन लास्ट ऑब्जेक्टिव कुतुब मीनार है that you want to become happy. So if you want to become happy, you should work on the second school of thought, that is stakeholders school of thought. तो आइए मैं स्टेक होल्डर्स की थॉट में आ रहा हूं और थोड़ा सा लिखना है, हल्का सा, ज्यादा कुछ नहीं है जी, ज्यादा कुछ नहीं है। अभी स्टेक होल्डर्स मैंने नहीं बताया क्या है, तो वो मैं नेक्स्ट लेक्चर नंबर फाइव में मैंने प्योरली डिवोट किया है what is the meaning of stakeholders, ठीक है जी। फिर लेक्चर नंबर सिक्स में मैंने प्योरली डिवोट किया है what are the conflicts in the stakeholders, आपके एग्जामिनेशन के लिए मोस्ट इंपॉर्टेंट है। तो नेक्स्ट पॉइंट, सेकंड पॉइंट आप लिख लें, stakeholders conflict, that will be covered in lecture number six and this will be covered in lecture number five. What is the meaning of stakeholders, this is lecture number four. और एक लास्ट में फिर हम डिस्कस करेंगे क्या, एजेंसी थ्योरी। बेटे आपने ये पहले नॉलेज लेवल में किया हुआ है एफ वन में, business organisation, business and technology, कि as a shareholder you can not directly work, you can not directly transact with the outside world, with the third party. आपने रिस्क लिया, आपने डायरेक्टर्स को, अपने एजेंट्स को, अपने मैनेजर्स को अपॉइंट किया, you are a principal. Reliance Jio, Reliance Jio, Reliance Industries के शेयर होल्डर्स प्रिंसिपल हैं, लेकिन रिलायंस इंडस्ट्रीज के शेयर होल्डर्स ने मुकेश अंबानी को अपॉइंट किया as a manager, as a CEO, as a CFO. अब ये मुकेश अंबानी ने आगे मैनेजर्स अपॉइंट किए और उनको कहा कि आप थर्ड पार्टी से इंटरेक्ट करो। It means there are three parties. आप देख रहे हैं, एक है प्रिंसिपल, वो are the real investors of that company, वो are the shareholders, common stock holders. एक है उन्होंने जो मैनेजर्स अपॉइंट किए, उन्होंने एम्प्लॉय किए managers, CEOs, directors, non executives, और एक है थर्ड पार्टी से इंटरेक्ट करना। अब होगा क्या कि प्रिंसिपल्स जो हैं उनका ऑब्जेक्टिव कुछ और हो सकता है, which we have discussed in the last, we will be discussing in lecture number five, stakeholders conflict. Agents का कुछ और ऑब्जेक्टिव हो सकता है, डायरेक्टर्स का कुछ और ऑब्जेक्टिव हो सकता है। Due to that there are so many financial scams. Enron की बात करें, लेहमन ब्रदर्स की बात करें, बेटे ह्यूज स्कैम्स होने स्टार्ट हो गए।
And, and because these parties, these managers, they will interact with the third party. So the point is there has to be a different objective. तो मैंने बड़ा प्यारा सा एक ब्यूटीफुल चार्ट प्रिपेयर किया है। मैंने कहा जी ये लोग तो होते हैं प्रिंसिपल शेयर होल्डर्स, प्रिंसिपल कह दें, शेयर होल्डर्स कह दें, they are the real investors, they are the risk, risk takers, they have taken the risk. इन्होंने रिस्क को टेक किया है और फिर उन्होंने क्या किया, इंप्लॉय किया किसको, मुकेश अंबानी को। रिलायंस इंडस्ट्रीज ने अपने एमडीज को अपॉइंट किया, एजेंट्स को अपॉइंट किया, डायरेक्टर्स को अपॉइंट किया, मैनेजर्स को अपॉइंट किया कि भैया आप इस कंपनी का कार्यभार संभालो, ठीक है जी। और इन्होंने ट्रांजैक्शंस किससे की, थर्ड पार्टी से, सप्लायर से, एम्प्लॉइज से, कस्टमर से, पब्लिक से, गवर्नमेंट से। So the point is there are three parties involved. First are the real investors, second are the agents, who are the agents of that. Now there has to be a difference in the principal thoughts and agents thought, which is named as agency theory और एजेंसी कॉन्फ्लिक्ट। बड़ा प्यारा मैंने लेक्चर नंबर 5 में एक्सप्लेन किया है, आप उसको देखेंगे तो आपको बड़ा अच्छा लगेगा। आई थिंक आप ये चार्ट प्रिपेयर कर लें बेटे, एजेंसी थ्योरी का मैं टाइम दे रहा हूँ, सब बनाए, सब बनाए बेटे। कहते हैं जब हम हाथ से बनाते हैं ना तो दोस्ती हो जाती है, जान पहचान हो जाती है, हमें अच्छा लगता है यार। लिखो लिखो बेटा, प्रिंसिपल मैंने 3-4 लोग बनाए, आप भी बनाओ। नो डाउट एमसीक्यू पेपर है, मुझे मालूम है, बट द पॉइंट इज आप जो कह रहा हूं वो करो, मुझे खून दे दो, मैं आजादी दे दूंगा। And then these shareholders will appoint agents, directors and managers, and they will interact with the third party. I think you, the whole picture is clear to you. आपको सब बातें समझ आ रही हैं। तो लेक्चर 5 में आप बिल्कुल रेडी हो जाएं, <coughs> स्टेक होल्डर्स का मीनिंग सीखने जा रहे हैं। लेकिन एक मैंने आपके लिए गाना बेटे रखा हुआ है, आइए आइए देखते हैं उस गाने को। मैंने बड़ा प्यारा सा एक गाना आपके लिए रखा है, आपने बताना मूवी कौन सी है, ठीक है जी। मूवी बताना बेटे, आखिरी बॉल है और आपने मुझे मूवी बतानी है। आपका आखिरी पेपर है स्किल लेवल का, F9 skill level, कितना ध्यान देना है जरा देखिए।
कचरा तू ही दौड़ लेना। ये गेंद हमका दौड़ लेना ही होगा। अब
ये क्या कह रहा है आमिर खान उसको, ये आखिरी बॉल है, आखिरी पेपर है स्किल लेवल का, कर दे, रन ले ले बिगवा, भाग,
खेल की आखिरी दो ही गेंद बची है, समझा तू? लेना ही होगा हमका दौड़।
लेना ही होगा, करना ही होगा, फर्स्ट अटेम्प्ट में F9 पास करना ही होगा बेटे। अब स्किल लेवल का लास्ट पेपर है,
चल शाबाश।
शाबाश।
Come on, Yardley. Dig one in, dig one in, Yardley. Come
आप देखिए क्या आमिर खान के फेस के एक्सप्रेशन देखिए, चिंतित है कि इस बार नहीं हुआ तो फिर कब, 2 साल का लगान माफ हो जाएगा, नहीं तो देना पड़ेगा। आप सोचिए कि स्किल लेवल अगर मैंने इस अटेम्प्ट में नहीं किया F9 तो नेक्स्ट क्वार्टर में एग्जामिनेशन फीस अलग देनी पड़ेगी और मेहनत अलग करनी पड़ेगी, टाइम अलग वेस्ट होगा।
आखिरी बॉल,
अब आखिरी गेंद बची।
आखिरी पेपर स्किल लेवल का, बेटे मेहनत करनी है। लेक्चर 5 और 6 में मिलते हैं। Be happy, be jolly, be cheerful.